हेलो एवर्डीवन वेलकम बेक तो मैं चैनल हीमाचली व्लॉगर सरोज दो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आई हूप सब अच्छी होंगे और हम भी ठीक हैं और देखें मौसम आज हो गया है बहुत अच्छा मतलब काफी जादा जो है हवा तुफान चल रहा है ठंडी ठंडी ह आधे दॉवा चल रही है क्योंकि देखें बारिश भी होने वालिया बहुत जादा काले काले बादले जो है आसमान में आ ऊहारे हैं और यह लगता है मतलब भूजम के बारिश होने वाली है рवर मिटटी वगहरा उड़ जो है हवा तुफान चल रहा है और मोंसम भी लगता हाद है शुरू होने वाला है और आप बताना कमेंट करके कि किसके किसके यहां जो है बारीस हो रही है और मतलब हवा तुफान चल रहा है और कपड़ी दोकर जो बहार डाले थे वो भी इतनी जल्दी-जल्दी में उठाने पड़े क्योंकि इतनी जादा तेज हवा चली और साथ में जो है मिट्टी भी उड़ने लगी तो मतलब उनको फटा-फट उठा के अंदर करना पड़ा तो फ्रेंट्स देखा आपने कितना जो है मौसम खराब हो गया है और आज जो है बारिश हो जाएगी और गर्मी से जो है रहत मिल जाएगी और इतनी जादा हवा तुफान चला की कपड़े सुखने के लिए लाले थे वो भी जो है बहुत जल्दी-जल्दी में उठाने बहुत ज़्यादा मिट्टी-मिट्टी हो गई तो फ्रेंट्स सहावा तुफान के साथ अब जो है बारिश भी जो है बाहर शुरू हो गई है और अभी मैं जारी थी किचन में आज मैं आपको आपके साथ शेयर करने वाली हूं बहुत ही अच्छा और चटपटा सा एक अरो कि आपसंग मेरे चैनल में बिजिट रहे हो तो चैनल को सबस्क्राइब करना न बूलियक और आपको मेरे व्लॉग अगर अच्छ लगते हैं तो जो है व्लॉग को लाइक और शेयर करना भी न भूलिये गा तो चलिए फ्रेंड्स पी sanat बैक 19 शेयर करना भी न या पैटी बोल सकते हो पनीर पैटी तो वो मैं बना रही हूं तो चलिए फिर उसके लिए चलते हैं किचन में और जो है कप फिर बाद में यह जो कपड़े बाहर से उठाए हैं इनको भी जो है फोल्ड वगेर करना है कुछ जो थे सूगे थे और कुछ गीले थे उनको मैंने अंदर बैड़ पे ही खेद दिया है तो यह भी फिर बाद में काम निप्ताना है तो पहले कीचन में चलते हैं तो इसे बनाने के लिए हमें क्या करना है एक कटोरी तीरू का आटा लेना है और यह देखिए आधी सी कटोरी मैंने सूची लिए है यह पे और साथ में लिया है चावल का आठा तो यह मैं इस चमच से जो है रेल सी चमच लूँगी इसकी और इसमें जो है हमें डालना है मियोन लतेज हमें इसमें डालना है थोड़ा सा है कि ज्यादा भी नहीं होना चरह कि तो टूंदा थीफ होना चाहिए इस च मत से तीन चम moins मैं डाली है ऑफ of हमें वान है जो यह समारा आटा है एक फारा का जीज़े हम लिए इनको कर ले ला है को अच्छी तरह से mix कर बिलखिल को इस अच्छी तरह से स्मिक्स करना है जब तक वब इस तुम नमेश्ञी मोटिंङ आने लगा तो अभी मैं को तो फिर चलिए मैं इसका डोब बना लेती हूं तो यहां देखिए इसको जो है अच्छी तरह से मिक्स वेने कर लिया है तो जो हमने ऑईल इसमें डाला था हो जो है अच्छी तरह से मतलब पूरे इस आटे में हो गया है अब्सॉर्ब और अभी हमें क्या करना है इस बैटन मे हमें हमको डालना है थोड़ा सा नमक तो यह देखिए यहां पर जो है छोटी सी जमच में नमक यहां पर डालने हूं और अब क्या करना है हमको थोड़ा थोड़ा पानी करके डालके इसको जो है अच्छी तरह से इसका जो है डोब बना लेना है और हमने इसमें सूजी डाली है तो निया जो है पाद हो जाएगा तो अभी से हिवाद में इसका जो है रागी फोलब क Raw करना है हुआ कि कढ़ने देखिए इसका जो है अच्छा सा सौ मैंने यहां पे बना लिकाल और हमार ऽूम पर थोड़ा सा छौदा सा अद्यक्षाल लगा देंगे करेंगे इस तरीके से और इसे जो है अच्छी तरह से ड़कर रख देंगे कम से कम कि 10 से 15 मेंटा मैं इसे ठक के रखना है और उत्रज़ेरी करेंगे हैं 개 स्टफिंग करेंगे उसकी त्यारी करने हैं तो स्टुपिंग के लिए यहां पे देखीए जुह है पनीर मैंने यहां पे बना लिया था पहले ही और एक शिमला मिर्च में डालूंगी और लमें प्यार जालूंगी एक हरी मिर्च डालूंगी तो अभी जो है मैं इनको काट लेती हूं तो फ्रेंड्स यहां एक बावल मैंने ले लिया है और उसमें मैंने डाल दूली पनीर और यह देखी एक श्रिमला मिर्च बहुत ही बारीक मैंने इसको कटा है बिल्किल बारीक यह कटी हुई होनी चाहिए और एक प्याज जो मैंने दिया था और यह हरी मिर्च और थोड़ा सा नमक क्योंकि नमक हम उसमें भी डाला है तो यहां जादा नमक हमको नहीं डालना है थोड़ा सा यहां पर नमक पर नडाला है और यह जो है यह मैं डाल रहूं यहां पर धनिया पाउडर हलका सा और चिली फ्लैक्स भी आप डाल सकते हो लेकिन मैं यहां पर डाले हूँ यह मिक्ची पाउटर थोड़ा सा क्योंकि हरी मिर्च भी मैंने इसमें डाली है तो नहीं तो यह फिर जादा तीखा हो जाएगा और फिर हम जो है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे यहां पर हरा धनिया डाल के फिर इसको जो है अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है यहां देखिए जो डू है इसको भी रखे वे 15 कर मिंट हो गए है अभी हमें क्या करना है इसकी जो है छोटी-छोटी लोगिया मना लेनी है ज्यादा बड़ी नहीं छोटी-छोटी इस तरह की देखिए जो है मैंने यह लोगिया सारी बना ली है और अभी हमें क्या करना है इसको बेलना है इनको कम आप चाहें तो तेल लगाके भी इसको बेल सकते हैं और चाहें तो आटा लगाके भी इसको बेल सकते हैं बस ये जो है बिल्कुल पतला यह होना चाहिए बोटा कर दो देखिए यह देखें बिल्कुल यह पतला है यहाँ से बिल्कुल पतला बेला हुआ है और अब हम इसको बेलने के बाद हमें क्या करना है इसकी जो करने हां में इसमें स्टफिंग इस तरीके से हाथों से इसको सेट कर देना है ताकि जो है अची तरह से हो जाएए और इस तरीके से अंदर पहते ना है इसको और साइड़ों को ऐसे यह देखिए और कर देना है इसको रोल और यह रोल बन गया है और इसको हलका सबस ऐसे प्रेस कर दें और फिर रख दें प्लेट में अब इसी तरीके से जो है मैं सारे बना लिती हूँ यह रोल और फिर इनको करेंगे हम इनको करेंगे फ्राइब कर दो करेंगे हैं अब कर दो कर दो कर दो कि दो कि दो कर दो कर दो कि। झाल झाल तो फ्रेंट्स यहां जो है मैंने जो जितने भी यह बनने थे रोल वो सारे की सारे बना लिये हैं और बहुत ही इजी हैं और बहुत ही जादा टेस्टी बनते हैं अगर आपने नहीं बनाये हैं तो एक बार जरूर बनाएए खिलाएए बच्चों को या कुछ स्पेशल बोहू तब भी आप बना सकते हो और यह देखी कितने अच्छे लग रहे हैं और सबसे बड़ी बात जो है गिहूं के आटे की बने हैं और अभी हमें क्या करना हैं अब हम इने करेंगे फ्राई या तो आप पैन ले सकते हो पैन में इसको इनको बना सकते हो या कडाई में बना सकते हो तो यहां जो है मैंने देखी कडाई अब हम इसे गरम होने दूंगी और जैसे गरम हो जाएगा फिर हम बिल्कुल कम हलकी आँच में इनको पका लेंगे अभी जो है तेल गरम हो गया है और अभी हम क्या करेंगे इनको डाल देंगी इस तेल में हुए जितने इसमें आ सकते हैं तेल में उपने जी में डालोगी ताकि धिश्रह जाए और यह जो है चिपके नहीं आताता समय न तो और यहां देखिए इन कम पलट प्र-लटके म苫्मेने पका लिया Death जो आफिवाय के पकते हैं थोड़ी देर मैं इसे चलने में इसको रख़ूंगी ता कि टेल है उंको जिये अट शीड़ी絹 को एक ख Swaggy बाकी के टेल मैं जो और हैं उंको में डाल दूँगी कर दो तेल बिल्कुल अच्छी तरह से इन से निकल गया है, बिल्कुल भी तेल नहीं है. तो फ्रेंड्स यहां पे मैंने बनाई है यह पुदीने पे आज की चटनी और नीमभू डाल के और अभी जो हैं हम यह अपने जो हमने यह बनाए हैं पनीर रोल इनको हम यहां पे प्लेट में सजा देंगे और यह देखे कितने अच्छे लग रहे हैं यह पनीर रोल आप इने पनीर पैटी भी वह सकते हो पनीर रोल भी हो सकते हो तो अभी यह बन के रेडी है और यह देखे क्रिस्पी से क्रिस्पी से यह रोल बन के रेडी हुए हैं तो आईए आप भी खालेजी हमार साथ तो फ्रेंस यह था आज का वीडियो आई हो आपको अच्छा लगेगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और मेरी चैनल को करना ना पुलिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में किसी नए रेक्सिक के साथ किसी नए व्लॉग के साथ तब तक के लिए बाई बाई और थैंक्स पॉर वाचिंग